है वो बन गई है हमने अनुमोदन भी कर दिया है परसों कि वो अपना प्रतिवेदन विभाग को दें और सॉफ्टवेयर तैयार करके तदनुसार हम लोग पोस्टिंग कर।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के शिक्षा मंत्री के किए गए घोषणा की। तो जैसा कि आप लोगों ने अभी जो है बिहार के जो शिक्षा मंत्री उनकी घोषणा को सुना, उनके द्वारा स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि शिक्षकों के जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया है वो उनके द्वारा अनुमोदित कर दिया जा चुका है और अब जो है सिर्फ और सिर्फ उस पर जो है एक दो पदाधिकारी का सिग्नेचर होना बाकी है और उसके बाद फिर जो है वो आप लोगों के बीच प्रस्तुत होगा और उम्मीद है कि अगले कैबिनेट में उसको पास करा लिया जाएगा। उसके बाद आप जितने भी शिक्षक जो कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया को जो है प्रक्रिया के लिए जो है आप लोग जो परेशान है वो आप लोग की परेशानी को उसके बाद समाप्त किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे उम्मीद है कि ये जो प्रक्रिया है वो दुर्गा पूजा की छुट्टी के समाप्त होते के साथ ही आप लोग का यह प्रारंभ कर दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के जो सक्षमता पास शिक्षक है उनका जो है पोस्टिंग की प्रक्रिया और साथ ही साथ जो BPSC से बहाल शिक्षक है उन सभी का अगर बात करेगा तो उन सभी का ट्रांसफ़र की प्रक्रिया को किया जाना है। तो ये जो पोस्टिंग और ट्रांसफ़र की प्रक्रिया होगा ये भी यहाँ पर शिक्षा मंत्री के द्वारा स्पष्ट किया जा चुका है कि ये जो है ऐच्छिक होगा, यानी कि अगर जो शिक्षक की अगर बात करिएगा तो शिक्षकों से चार विद्यालय का ऑप्शन मांगा जाएगा, उन्हीं चार विद्यालय के अनुसार उनका जो है पोस्टिंग किया जाएगा और ये जो पोस्टिंग की प्रक्रिया होगी वो उनके होम ब्लॉक को छोड़ करके होगा। यानी कि अगर मान लेते हैं कि आप किसी होम ब्लॉक में भी पोस्टेड है, अपने होम ब्लॉक पोस्टेड है, तो आप लोग को क्या करना पड़ेगा कि आप लोग को होम ब्लॉक छोड़ करके अन्य जिस भी ब्लॉक में आप जाना चाहते हैं या फिर कोई अलग-अलग ब्लॉक में भी, लेकिन चार अलग-अलग विद्यालय का आप लोग को चयन करना पड़ेगा। उन्हीं चार विद्यालयों में से आप लोग का पोस्टिंग की प्रक्रिया को पूर्ण किया जाएगा। ये प्रक्रिया जो है वो BPSC और साथ ही साथ जो सक्षमता पास शिक्षक है उनके लिए भी यह समान रूप से रहने वाला है। और साथ ही साथ दोनों ही प्रकार के जो शिक्षक हैं उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया लगातार चालू रहेगा। पहले जो सक्षमता पास शिक्षक हैं उनका जो है पोस्टिंग होगा और उसके बाद फिर जो है BPSC से बहाल शिक्षकों का जो ट्रांसफ़र की प्रक्रिया है उसको पूर्ण किया जाएगा। दोनों ही प्रक्रियाएं आपको इसी साल देखने को मिलेगा और अक्टूबर में आप जितने भी सक्षमता पास शिक्षक हैं उन सभी का पोस्टिंग कर दिया जाएगा। उसके बाद फिर जो है नवंबर से लेकर के दिसंबर के बीच में जो BPSC से बहाल शिक्षक टीआरई वन, टीआरई टू दोनों का ही यहाँ पे एक साथ ट्रांसफ़र किया जाएगा। और ये जो ट्रांसफ़र की प्रक्रिया होगी वो ऐच्छिक होगी, क्योंकि BPSC से बहाल शिक्षक की अगर बात करेगा तो उनको जो है ऐच्छिक ट्रांसफ़र का लाभ है तो वो उसका उपयोग करेंगे और अपनी इच्छा के अनुसार होम ब्लॉक छोड़ करके बाकी अन्य किसी ब्लॉक में चार विद्यालय का चयन कर करके वहाँ पर अपना ज्वाइनिंग करवाएंगे। वहीं अगर बात करिएगा दुर्गा पूजा की छुट्टी की, तो दुर्गा पूजा की छुट्टी अभी बिहार में बहस का बहुत बड़ा आ, मुद्दा बना हुआ है, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों को कब से कब तक जो है छुट्टी दिया जाए इसको लेकर के संशय बना हुआ है। पहले यहाँ पे ऐसे खबरें निकल करके आई थी कि तीन तारीख से लेकर के बारह तारीख तक आ, बिहार के सरकारी विद्यालयों में दुर्गा पूजा की छुट्टी होगी, क्योंकि पहले से भी परंपरा रहा है कि बिहार में आ, जो सरकारी विद्यालय होते हैं उसमें दस दिनों की लगातार दुर्गा पूजा में छुट्टी मिलती थी, परंतु पिछले साल के के पाठक जी के राज में आ, इस प्रक्रिया को ख़त्म किया गया। सप्तमी, आठवीं, नौवीं और दसवीं के दिन जो है आप लोग को छुट्टी दिया गया है, यानी कि टोटल अगर देखा जाए चार दिन है तो जिसमें एक दिन संडे है तो टोटल तीन दिन की आपको छुट्टी यहाँ पे आ, मिल रही है, जो कि दस से लेकर के बारह तारीख के बीच है। तो ये यहाँ पर उसके बाद जो है शिक्षकों का जो छुट्टी है वो दस दिन से कम होकर के तीन दिन पर आ गया, जिसके बाद शिक्षक संघ लगातार प्रयास में था कि तीन तारीख से लेकर के अब बारह तारीख तक जो है आप लोग को छुट्टी मिले, परंतु अब जो है उसमें सफलता हाथ लगता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और अब यह जो है अब ऐसी खबरें निकल करके आ रही हैं कि सात तारीख से लेकर के बारह तारीख तक आप लोग को दुर्गा पूजा की छुट्टी मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के शिक्षा मंत्री के किए गए घोषणा की। तो जैसा कि आप लोगों ने अभी जो है बिहार के जो शिक्षा मंत्री उनकी घोषणा को सुना, उनके द्वारा स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि शिक्षकों के जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया है वो उनके द्वारा अनुमोदित कर दिया जा चुका है और अब जो है सिर्फ और सिर्फ उस पर जो है एक दो पदाधिकारी का सिग्नेचर होना बाकी है और उसके बाद फिर जो है वो आप लोगों के बीच प्रस्तुत होगा और उम्मीद है कि अगले कैबिनेट में उसको पास करा लिया जाएगा। उसके बाद आप जितने भी शिक्षक जो कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया को जो है प्रक्रिया के लिए जो है आप लोग जो परेशान है वो आप लोग की परेशानी को उसके बाद समाप्त किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे उम्मीद है कि ये जो प्रक्रिया है वो दुर्गा पूजा की छुट्टी के समाप्त होते के साथ ही आप लोग का यह प्रारंभ कर दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के जो सक्षमता पास शिक्षक है उनका जो है पोस्टिंग की प्रक्रिया और साथ ही साथ जो BPSC से बहाल शिक्षक है उन सभी का अगर बात करेगा तो उन सभी का ट्रांसफ़र की प्रक्रिया को किया जाना है। तो ये जो पोस्टिंग और ट्रांसफ़र की प्रक्रिया होगा ये भी यहाँ पर शिक्षा मंत्री के द्वारा स्पष्ट किया जा चुका है कि ये जो है ऐच्छिक होगा, यानी कि अगर जो शिक्षक की अगर बात करिएगा तो शिक्षकों से चार विद्यालय का ऑप्शन मांगा जाएगा, उन्हीं चार विद्यालय के अनुसार उनका जो है पोस्टिंग किया जाएगा। और ये जो पोस्टिंग की प्रक्रिया होगी वो उनके होम ब्लॉक को छोड़ करके होगा। यानी कि अगर मान लेते हैं कि आप किसी होम ब्लॉक में भी पोस्टेड है, अपने होम ब्लॉक पोस्टेड है, तो आप लोग को क्या करना पड़ेगा कि आप लोग को होम ब्लॉक छोड़ करके अन्य जिस भी ब्लॉक में आप जाना चाहते हैं या फिर कोई अलग-अलग ब्लॉक में भी, लेकिन चार अलग-अलग विद्यालय का आप लोग को चयन करना पड़ेगा। उन्हीं चार विद्यालयों में से आप लोग का पोस्टिंग की प्रक्रिया को पूर्ण किया जाएगा। ये प्रक्रिया जो है वो BPSC और साथ ही साथ जो सक्षमता पास शिक्षक हैं उनके लिए भी यह समान रूप से रहने वाला है। और साथ ही साथ दोनों ही प्रकार के जो शिक्षक हैं उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग की प्रक्रिया लगातार चालू रहेगा। पहले जो सक्षमता पास शिक्षक हैं उनका जो है पोस्टिंग होगा और उसके बाद फिर जो है BPSC से बहाल शिक्षकों का जो ट्रांसफ़र की प्रक्रिया है उसको पूर्ण किया जाएगा। दोनों ही प्रक्रियाएँ आपको इसी साल देखने को मिलेगा और अक्टूबर में आप जितने भी सक्षमता पास शिक्षक हैं उन सभी का पोस्टिंग कर दिया जाएगा। उसके बाद फिर जो है नवंबर से लेकर के दिसंबर के बीच में जो BPSC से बहाल शिक्षक टीआरई वन, टीआरई टू दोनों का ही यहाँ पे एक साथ ट्रांसफ़र किया जाएगा। और ये जो ट्रांसफ़र की प्रक्रिया होगी वो ऐच्छिक होगी, क्योंकि BPSC से बहाल शिक्षक की अगर बात करिएगा तो उनको जो है ऐच्छिक ट्रांसफ़र का लाभ है तो वो उसका उपयोग करेंगे और अपनी इच्छा के अनुसार होम ब्लॉक छोड़ करके बाकी अन्य किसी ब्लॉक में चार विद्यालय का चयन कर करके वहाँ पर अपना ज्वाइनिंग करवाएंगे। वहीं अगर बात करिएगा दुर्गा पूजा की छुट्टी की, तो दुर्गा पूजा की छुट्टी अभी बिहार में बहस का बहुत बड़ा आ, मुद्दा बना हुआ है, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों को कब से कब तक जो है छुट्टी दिया जाए इसको लेकर के संशय बना हुआ है। पहले यहाँ पे ऐसे खबरें निकल करके आई थी कि तीन तारीख से लेकर के बारह तारीख तक आ, बिहार के सरकारी विद्यालयों में दुर्गा पूजा की छुट्टी होगी, क्योंकि पहले से भी परंपरा रहा है कि बिहार में आ, जो सरकारी विद्यालय होते हैं उसमें दस दिनों की लगातार दुर्गा पूजा में छुट्टी मिलती थी। परंतु पिछले साल के के पाठक जी के राज में आ, इस प्रक्रिया को ख़त्म किया गया। सप्तमी, आठवीं, नौवीं और दसवीं के दिन जो है आप लोग को छुट्टी दिया गया है। यानी कि टोटल अगर देखा जाए चार दिन है तो जिसमें एक दिन संडे है तो टोटल तीन दिन की आपको छुट्टी यहाँ पे आ, मिल रही है, जो कि दस से लेकर के बारह तारीख के बीच है। तो ये यहाँ पर उसके बाद जो है शिक्षकों का जो छुट्टी है वो दस दिन से कम होकर के तीन दिन पर आ गया, जिसके बाद शिक्षक संघ लगातार प्रयास में था कि तीन तारीख से लेकर के अब बारह तारीख तक जो है आप लोग को छुट्टी मिले, परंतु अब जो है उसमें सफलता हाथ लगता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और अब यह जो है अब ऐसी खबरें निकल करके आ रही हैं कि सात तारीख से लेकर के बारह तारीख तक आप लोग को दुर्गा पूजा की छुट्टी मिल जाएगी।